शो अनुपमा में मेकर्स नया ट्विस्ट लेकर आए हैं। आध्या को अनुज और अनुपमा से अलग कर मेकर्स ने कहानी दिलचस्प बना दी। शो में दिखाया जा रहा है कि आध्या जिंदा है और वो मेघा के घर है। नया प्रोमो सामने आया है, जिसमें फाइनली अनु आध्या को लेकर अनुज के पास आती है। अनुज और आध्या एक दूसरे को देखकर फूट फूट कर रोने लगते हैं। आध्या अनु को माँ कहकर बुलाती है। सभी खुश होते हैं, तभी अनु बेहोश हो जाती है। अब अनु से आध्या को कैसे खोजा, इसका खुलासा हो गया है। अनुपमा के अपकमिंग एपिसोड में दिखाया जाएगा कि मेघा और जय के घर अनु एक्स्ट्रा पैसा लौटाने के लिए उसके घर जाती है। अनु को लगता है कि कुछ ठीक नहीं है। अनु मेघा से कहती है कि वो एक भी पैसा ज्यादा नहीं ले सकती। पैसे लौटाने के बहाने वो बेहोश होने का नाटक करती है और मेघा उसे अपने घर के अंदर ले जाती है। मेघा उसे पानी देती है और अनु अपनी नजरें चारों तरफ दौड़ाती है। वहीं आध्या अपने कमरे में बंद है और भगवान कृष्ण से प्रार्थना करती है वो अपने माता पिता से उनकी बर्थडे पर मिल जाए। अनुपमा को मेघा के घर कुछ नहीं मिलता और वो निराश होकर वहां से जाने लगती है। अचानक उसका फोन उसके हाथ से गिर जाता है और वो जैसे ही नीचे झुकती है, उसे आध्या बेडरूम से बाहर की ओर झांकती दिखती है। अनुपमा और आध्या एक दूसरे को देखकर भावुक हो जाते हैं। आध्या उसे चुप रहने का इशारा करती है और हेल्प करने की विनती करती है। साथ ही वो हिंट देती है कि इस घर में कुछ ठीक नहीं है।